चोदरी जी सर आपको बहुत बहुत दन्यवाद की मुझे वे बोलने का मौका दिये हैं आप जानते हैं कि जब देश में एक बज़िट प्रकट किया जाता है तो सिर्फ यह नहीं कि देश के मशूर एकॉनमिस बैट के सोचते हैं आकड़े और दिशा जरूर बना के देते हैं मगर भारत वासी और मेरे जैसे ग्रिहस्ती महिला भी बज़िट की तरफ और पलट के देखते हैं यह समझने के लिए कि हमारी जिन्दगी के साथ क्या होने वाली है या आने वाले साल में कहां पैसा का बचट करें परिवार का प्रोग्रेस देखें बच्चों को कहां सिक्षित रखें कैसे रखें और अगर एक सामान्य किसान की परिवार हो तो फिर कई बातों को सोचना पड़ता है तो ये जब बजट बनके आती है तो सिर्फ बातों में हवा महल से हम बात करेंगे तो कुछ नहीं होता है कुछ नहीं मिलता है सर सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि ये मेरे कॉलीग्स इतनी देर से खड़े हैं इतनी दिनों से आवाज उठाते हैं और यहां हमारे रेस्पेक्टड कॉली केशिव राओ जी बहुत ही गरम गरम होके बोले हैं तो वास्तव है कि ये जो तलंगाना आंध्रा ये हमारे जुड़वे बच्चे थे कि एक तल्गू दूसरा तल्गू से हम आजकल लड़के नफरत फैला हुई है खून के रफ़तार बह रहे हैं नदी तलाब सुग गए हैं नया राज बनना था मगर हुआ क्या जो फैसला इस मैदान में होते हैं इस घर में तो क्या किसी सरकार की जिमेदारी नहीं बनती कि आघ जाएगा कि अगर सरकार बदल जाती है तो वादा निभाया नहीं जाता है वाइल है जएध्रा नॉत बिन गिवेन थे स्देशा सेस्टेशल्डीत थी स्टेटज़ंगरी स्थे पोज वांत क्या बहाना है क्या कारण है आपके पास इनको मना के लिए you had said that you will allocate funds what is the percentage that you have actually allocated do you know what is happening in Telangana as well under PMG SY you have given us tokenism हम जरूर बजट के नीचे हैं जरूर बजट के नीचे हैं जहां सबसे ज्यादा ट्राइबल्स रहते हैं तलंगाना में हमारे तंडा गूडम जो हम उसको नाम देते हैं वहाँ चलने की राधिकार नहीं है हमें कि तीन तीन दिन लगते हैं हमारे घरों से सडक तक पहुंचे तक तो इतनी बेरहम सरकार सिर्फ दिखाने के लिए आप बोलते जाते हैं बजट पर वास्तव में हो क्या रहा है ऐसे उम्मीद दिलाए हमें किसानों को कि आपने किसान का बजट प्रकट करें हैं हमने भी सोचा कि हाँ मैं समझती हूं आपकी मजबूरी क्या है देश भर में किसान का आख आपको लग रही है तो आपको समझ में आया और ये साल एलेक्शन आएगी इसलिए तो आप जल्दबाजी में किसान का बजट लेके आएं कितने पैसे दिये भै इसमें पैसे दिये क्या वाट इस ओवर्राल परसंटेज देट आपको लोग एसी कमरे में बैटके जो कभी जमीन जोदे नहीं जब आपने कभी देखा ही नहीं वो तकलीफ आपको महसूस हुआ नहीं कि जब हम खड़े रहते और हमारी फसल सूख जाती है या बंपर क्रॉप मिलके हम मार्केट चले जाते हैं और रेट नहीं मिलती है आप जानते हैं वो तकलीफ क्या है क्या आप जानते हैं कि हम महिला एक इसान जो होते हैं हमारे मंगल सूतर तक हम जिर भी रखे हैं बाइस ही कि हमारा फसल चले आप क्या जाने इसमें समझ में आगय कि आपको कुछ जानकारी नहीं है आपकी सवालों से समझ में आ जाती है कि आपकी बिलकुल जानकारी नहीं है और ज्यादा मत बोल ये ने तो सारा पोल खुल जाएगी तो इसलिए मैं कह रही हूँ ज़रा सोच समझ के कदम उठाए किशान का आकरोश खतम नहीं होने वाली है ये शुरुवात है मेरे भाई इलक्षन तक हम देखते रहेंगे कि MSP क्या है और किसान का ABC क्या है आपको समझ में आएगी आप कह रहे हैं कि बाकी MSP से हम इसको extension of MSP दे रहे हैं बाकी crop के लिए इसका फैसला कोन करेगा नीत्ती आयोग नीत्ती आयोग फैसला करेगी मगर ये कहा नहीं गया कि इसका खर्चा और कर्जा कहां से उठाएंगे कोई budget allocation है ने इस बात पे कोई allocation to department of agriculture और family welfare farmers welfare का नहीं है फिर आप revised estimate में क्या लेके आए हैं नो मुझे समझ में आ रही है जो ये बेचारे नए राजवालों को समझ में नहीं आ रही है आप क्या यहां तो कह देते हैं लाल किला से भी लोग बोलते हैं मगर होता क्या है कि घूम पलटके राज सरकारों पर आप खर्चा ठोक देते हैं और हमारे राज सरकार ये खर्जा उठा नहीं सकते हैं मगर आप तो ड्रामा तो बहुत अच्छा करते हैं आप देखते रहिए आज के दिन जब किसान मर्ध्यवर्ती के वज़े मार्केट चले जाता है तो क्या आप मर्ध्यवर्ती को हटा से भाई साब बैठो जरा जरा विनम्रता से सुनिये सच सुनने का होसला भी रखना क्योंकि सच बहुत कड़वा होता है कभी चुप जाता है मैं जानती हूँ आप ने आप ने यहां हाउस में आके कह दिया कि हम सरकार हम विया फोस्तु ब्रिंग अप देप्राइस ऑफ फार्मर्स क्योंकि किसानों का जगड़ा और इससे सर आज यह सरकार बोल रहे है किसान का नाम कम से कम ले रहे हैं यहां तक तो वो भी नहीं थी पत वाटर दाउटलेश फोर दे मार्के इंवें इंट्वेंशन और प्राइस सपोर्ट स्की जो बहुत जरूरी है यह क्या करें इसमें गिरावट है फ्रम 950 crores of revised estimate for last year 200 crore 200 crore 200 crore में किसान का भविशा आप दिखा आप इंडस्री के लिए दिये एक दमड़ी का नोकरी कहीं नहीं लगा किसी का मगर इंडस्री को जो रिलीव दिये हैं हमारे किसानों का हमारा करजा का रिलीव नहीं देंगे किसान का डेट रिलीव के लिए आप दो कोड़े पैसे आज तक दिये नहीं मेरे किसान रोज आत सुखुए पानी नहीं आई कि यून्फर क्राप हम क्या हम का पास उगाते हैं। पैड़ी उगाते हैं मिर्ची उगाते हैं एक बार करजा के रूट पे चले गए तो खोई यूटरण नहीं है सरकार के लिए यूटार्म किसान को मिलता नहीं है यह टेनेंट फामर्स का क्या है थे जमीन आप लोगों ने कॉल पे लिया क्योंकि हमारे पास इतनी हैसित नहीं है कि अपनी जमीन रे ले आप जब हम जमीन लेते हैं और नुकसान हो जाता है कहीं आपके बजट में मैंने बहुत गौर से डूंडी एक लवज नहीं है एक सोच नहीं है एक विचार नहीं है कि कॉलदार का हालात क्या होगा इस बजट में सर प्लीज माफ कीजिए आप घंटी मेरे तरफ मत बजाईए सर देखिए किसान के सुइसाइड जो आंद इनके लिए तो कोई सवलत नहीं है और ये कोई सपोर्ट नहीं है इस बजट में और महिला किसान का वैसे तो इस हाउज में महिला का गरीमा और मर्यादा हमने देख लिया है मगर आप जानते हो कि महिला किसान का अहलात क्या होता है जेंडर डिसेग्रेग्रेटिद लांड रेकॉर्ड कोई अग्रिकल्चरल क्रेडिट मिल रहा है क्या एसे जी लोन्स का कोई छूट मिलता है क्या हमें जब कभी नाचुरल डिजास्टर हो गए वसूली तो बड़ा अच्छा कर लेते हैं आपके बैंके अग्रिकल्चरल क्रेडिट में कितना खर्चा किया है आज के दिन आप पताईए आपके बैंक हमारे गरीब किसान के घर से उनके घर के चोकट तक लेके चले जाते हैं जब और कुछ बचा नहीं है उसके घर में और फिर बड़े बड़े इंडस्ट्री वाले अपने मर्सेडीज बेंज में देश भर में घूमते हैं आपको पता कि मर्सेडीज लक्जुरी कार का EMI ट्राक्टर का EMI से सस्ता है ट्राक्टर का क्या दाम है और क्या क्वालिटी है आपने कभी चला के देखा आज का दिन ट्राक्टर का वजन कम हो गई है जब हम जोदने जाते हैं तो हमारी ट्राक्टर उठ जाती है कि इसका गेंज में कमी आ गई है और आप देखिए मैला का किसान का आपने कुछ नहीं दिया लांडलेस विमेंट बेशली डलिट विमेंट एक्सपांचिर अधियों डबल टैम तु यू प्लीज सर एक मिल्ट सर इसर मैं कंक्लूड कर रही हूं कि अब स्वास्त के बारे में मैं क्या बता हूं सरकार तो तंदुरुस्त लगती है कि तीछे से कुछ आपने कह दिया है कहने के लिए कि देशवर में इतने सारे इंशुर्स आप भी जानते ये होने वाली बात नहीं है आप बोले हमें जूटे उमीदे मत दीजिए क्योंकि फिर हमने जो दमडी दमडी जोड़े हैं अपना आटे के डिब्बे में अपने मर्दों से चिपा के जो पैसे हम बचत करते हैं तो वो भी हम खर्च कर लेंगे यही सोचते होए कि सरकार हमारी सहरा बनेगी ये तो होने वाली बात नहीं है सर सारे स्कीम आप मुझे आपने घंटी बजा दिया तो मैं मजबूर हूँ कि मैं संखेप में बोलूँ आप मुझे बताइए सर पी एम आर पी आर वाई इस स्कीम के नीचे आपने एक पैसा नहीं अलोकेट किया प्रधान मंत्री राश्ट्रिय पकोडा रोजगार योजना में कहीं भी एक पैसा नहीं दिये है सर स्किल डेवलप्नेंट पे तो यह देना था मैं कहीं भी इस हैडगे नीचे हमें कुछ पैसे मिले नहीं मगर सब्सक्राइब इस इस दर खुरूशल पांट रेडोकाजी सर बचेट सर फिनिश सर आम तुरां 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 इसकी फिसकल तांगे जो 3.2 परसंट से उतर गई है फोड परसंग आपको जानकरी है क्या जो दिया हुआ फॉर्टी टू फूड पार्क में चार चलते हैं वो भी लंगडर ते लंगर तो आंकडे देने से को चार भी नहीं चल रहे है दोकर दूसरा नाम लेंगे आप तमाब कीजिए ने यहchine ने पयरा फूनिज्ञाँं के संधाय निर्भया फॉन्ड महीं 10 कि अलाके यह गारत के साथ बलतकार होने के बाद हम उसको कुछ सवलत और छूट देने के लिए, मगर मैं सोचती हूँ कि इस निर्भया फंट को हटाई दे, बलतकार की सवाल नाम मैं बोलता हूँ, महिला का मर्याबा की सवाल है, जो इस हाउस में गेश के प्रधान मंत्री एक महिला का बेईज़ते करते हैं, और ग्रेया मंत्री जो हमारी रक्षा करना चाह तुरिच्ची सिवा, यो भी ट्वीट करता है, यह अलाद अगर इस हाउस में है, यह बैट जाए हूँ, इस बाट पोल रहे हैं, क्या कहते हैं, आख्रे देते जाते हैं, आख्रे दिखाते हैं, इस आख्रे कुछ ने होगा सर, इरादा होनी चाहिए, मैलाओ का मर्यादा हो अगर आप यह दे नहीं सकते, तो शरब से ही एक्सपंजिक कर दामा हद कीजिए, जो चीज जो चीज उन पार्लिमेंटरी है, उसको मैं निकाल दूँगा, इसको एक्सपंज किया जाएगा, चलिछ चुछ तुछ